sri maheshwari times के सभी पाठकों और श्रोताओं को shraddha gattani udaipur का नमस्कार। बात हम सबकी बड़ा ध्यान से गौर से सुनिएगा। अधर्म का पथ। एक बार भगवान कृष्ण और कर्ण संवाद कर रहे थे। संवाद में कर्ण ने भगवान कृष्ण से कहा कि मेरा जन्म होते ही माँ कुंती ने मेरा त्याग कर दिया। गुरु द्रोणाचार्य ने मुझे शिक्षा नहीं दी क्योंकि मैं क्षत्रिय का पुत्र नहीं था। परशुराम जी ने मुझे सिखाया, परंतु मुझे श्राप दे दिया कि जब मुझे शिक्षा की बहुत जरूरत होगी तब ये काम नहीं आएगी, क्योंकि परशुराम जी के अनुसार मैं क्षत्रिय था। द्रौपदी ने स्वयंवर में मेरा अपमान किया क्योंकि मैं एक सूत पुत्र था। अभ्यास के दौरान संयोग से मेरा बाण गाय को लग गया था, लेकिन उसके स्वामी ने मुझे श्राप दे दिया कि जिस प्रकार मैंने एक असहाय पशु को मारा, उसी प्रकार जिस दिन मैं सबसे अधिक असहाय रहूंगा और मेरा ध्यान शत्रु पर नहीं रहेगा, मैं मारा जाऊंगा। माता कुंती ने अपने पुत्रों को बचाने के लिए अंतिम समय में बताया कि पांडु पुत्र मेरे भाई हैं, मुझे तो कुछ भी प्राप्त हुआ है यह दुर्योधन से ही हुआ है, मैं क्यों उनकी तरफ से युद्ध ना करूं। तब भगवान कृष्ण ने उत्तर दिया कि मेरा जन्म कारावास में हुआ था। जन्म से पहले मेरे ही मामा कंस मेरी मृत्यु की प्रतीक्षा कर रहे थे। मेरा जन्म होते ही मुझे माता पिता से अलग कर दिया गया। मेरा बचपन गाय गौशाला में बीता, तुम्हारा बचपन रथ घोड़े और धनुष के ही बीच में बीता। मुझे कोई सेना व कोई शिक्षा नहीं मिली। सोलह वर्ष की उम्र में कहीं जाकर मुझे ऋषि संदीपन के गुरुकुल में शिक्षा मिली। मैं चाहता था कि वह मुझे नहीं मिली। मुझे उन कन्याओं से विवाह करना पड़ा जिन्हें मैं राक्षसों से बचा कर लाया था और उन्हें मेरी चाहत थी। जरासंध से मेरे समाज को बचाने के लिए मुझे पूरा यदुवंश यमुना नदी के तट से हटाकर समुद्र के किनारे बसाना पड़ा। रण में पलायन करने के कारण मेरा नाम रण छोड़दास पड़ गया। कृष्ण जी कहते हैं कि कर्ण, चुनौतियां तो सभी के जीवन में आती है, परंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि हम धर्म का पालन ही ना करें। चाहे हमें जीवन में हमारी चाहत की चीजें भले ही ना मिले, महत्व इस बात का है कि उस समय हमारा व्यवहार कैसा है, हम कैसा व्यवहार करते हैं। कोई भी समस्या का अर्थ ये नहीं है कि आप अधर्म के पथ पर चल पड़े। यह ना देखें कि राष्ट्र और मातृशक्ति हमें उससे क्या मिला, पहले ये भी देखें कि हमने अपनी मातृभूमि के लिए क्या किया, राष्ट्र को और परिवार को क्या दिया। अधर्म अथवा अधर्मी के साथ सहयोग आपको अधर्मी ना बना दे। अपना सहयोग और अपना समर्थन प्राथमिकता केवल राष्ट्र, परिवार और धर्म हित के लिए है। इसलिए किसी के भी बहकाने से, किसी के भी बहकावे में आकर आप गलत काम ना करें। अपने आप को आक्रोश में ना लाएं, आप उसके लिए सोचे, समझे, उसके बाद आप कोई भी एक्शन लें। तो आप सभी इस चीज़ का ध्यान रखिए कि अपने आक्रोश को, अपने गुस्से को थोड़ा सा कंट्रोल में करिए और अपने परिवार के हित में, अपने देश के हित में ही काम करिए। जय श्री कृष्णा, जय महेश।